Hi everyone, welcome back to my channel, my name is Anil और Laravel की इस वीडिये के अंदर हम बात करने वाले हैं HTTP Client की ये एक बहुत ही यूनिक फीचर है Laravel का अब तक आपने सुना होगी हम Laravel का यूज किसलिए करते हैं वेबसाइट बनाने के लिए या फिर API बनाने के लिए और वो API कहां यूज होती है React.js के अंदर यूज कर सकते हैं किसी front-end development के अंदर React.js हो गया, चाहे Angular.js हो गया या फिर Vue.js हो गया इस तरीके से, बट ऐसा भी तो हो सकता है कि किसी और framework के अंदर API बनी हो, चाहे हो Python के अंदर बनी हो या फिर Node.js के अंदर बनी हो और वो हमें consume करनी हो Laravel के अंदर, right? For example, यहाँ पर एक dummy API है आप देख सकते हो, यूजर के एक API और यहाँ पर कुछ यूजर के email address हैं first name, last name और कुछ images भी दी हुई है Right? So, इस data को आप Laravel के अंदर किस तरीके से यूजर कर सकते हो, वो आप यूजर करोगे STTP client की help से ये क्या करेगा, जो आपकी API बनी होई है उनको यूजर करेगा Laravel के अंदर में बना भी सकते हैं but STTP client feature है वो API को यूजर करने के लिए आपको functions और facilities परवाइड करता है Right? आपको एक line पढ़नी है आपको यहाँ भी सब कुछ समझ में आड़ाएगा Make outgoing STTP request to communicate with other web applications other web application मालो कि यह एक other web application है यहाँ पे लिखा हुआ है reqres.in requestresponse.in और API और यहाँ पे एक चोटी सी API example दिया हुआ है तो इसको हम यहाँ पे यूजर कर सकते है STTP की help से तो कैसे यूजर करते है मैं भी आपको एक example के दुरूब बना के दिखाऊंगा पूरा पूरा So क्या क्या होने वाला है STTP client होता है कि मैं आपको बता चुगा हूँ कि API को consume करने के लिए use करने के लिए यूजर करते है हम Laravel के अंदर और कैसे करते हैं वापका example दिखाऊंगा बाद में जब हम controlled के अंदर हम data ले आएंगे उसको हम send करेंगे view के अंदर view के अंदर से हम फिर हम एक HTML table के अंदर यहां पर data बनाएंगे और एक पूरी HTML table आपको बन के दिखेगी जिसके अंदर हम email address और first name last name के साथ इमेज भी दिखाएंगे आपको जी राइट सो start करते हैं इसको मैं यहां पर बंद कर देता हूं विकोस मैं आपको जस्ट एक थोड़ा सा पढ़ाना जाता था इसको कि क्या है सबसे पहले मेरे प्रचेक्ट के अंदर सो यहां पर मैं सबसे पहले create करूंगा यहां प्रचेक्ट का नाम है यूजर कंट्रोलर का नाम है और हिट करेंगे हम यहां पर तो आप देख सकते हो तक भूमारा उप्रेसा यहां पर बनार धिता हूं आप्सके लिए इनपर साथ एक लिफुपरण के units और यहां पर नौन क यहां पर लकुट आ एकईप यहां पर बना सकते है को लिफीविवा इसका यूजर्स उसको ना करना आपको प्रवाइडे करना है आपके controller का, so इसको मैं import करता हूँ, app और यहाँ पे लिखेंगो, http, http, then यहाँ पे लिखेंगें controllers, और user controller, आपके controller, यहाँ पे लिखेंगे, यूजर कंट्रोलर का नाम, और अब यहाँ पे लिखेंगे, यूजर कंट्रोलर का नाम, और इसको यहां बंद करता हूँ, यह हमारा रेडियो हो गया, अब इसके दरबें index function बनाता हूँ, और मुझे यहां पे function भी लिखना पड़ेगा, और अभी किलिए मैं करता हूँ, echo API call will be here, और इसको मैं run करके देखता हूँ कि क्या इतना run हो गया है, यहां कुछ problem है, I hope यह run हो जाना चाहिए, so यहां पे आप देख सकते, टेक्स्ट आ गया, अब हम API call करने के लिए एक चीज़ को import करेंगे, किसको SGTP को, आपको just simply यहां पे रिखना है, use, illuminate, support, facade, and then HTTP, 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 right, और यह जो HTTP class है, इसको अब मैं use करूँगा, data को get करने के लिए, जसके simply यहां भी लिखना है, सबसे पहले मैं यहां पे return करूँगा, और return के बाद मैं यहां भी लिखना, equal to, और जो हमने अभी के लिए import करा है, HTTP request, इसको हम यहां पे डालेंगे, HTTP, और इस एक method होता है, get a, पे को get करने के लिए, right, और यहां पे हम pass कर देंगे, इस वाली request को, जो हमने यहां पे URLS का, right, और इसको इस तरीक ऐसे use करेंगे, that's it, और हमें कुछ use करना नहीं है, और, actually यहां पे equal to लिखने के जूट नहीं है, आपको directly इसको ऐसे print कर दा सकते हो, अब आपके पास क्या response आने वाला है, यहां पे, आप देख सकते हो, right, अबरा तो आपको मिल गया, बट इसको html की जैसे render कैसे करवा सकते हैं, इसको render करवाने के लिए आपको pass करना पड़ेगा, इसमें view में, और view हमें बनाना भी पड़ेगा, हमारे पास भी view है नहीं, तो मैं बनाता हूं users करके view बनाता हूं, users.blade.php, और यहां पर हम इसको import करेंगे, सबसे पहले मैं यहां पर एक h1 tag लगा देता हूं, और यहां पर लिख देता हूं user list, right, और यहां से मैं इसको call करता हूं, और return मैं यहां से अटा जेता हूं इसको एक variable में ले लेता हूं, इसका नाम बिख लेता हूं data, और यहां पर बेसिकली मैं return करूंगा, view को और इसमें लेखूंगा, users, और इसके अंदर हम directly एक कोई key ले सकते हैं, let's say data वाले की ही ले लेता हूं मैं, और मैं collection ले लेता हूं ज़्यादा सही लगेगा, collection और इसके अंदर हम लेंगे dollar data, right, आप dollar data के अंदर आपने key ले लिए, अब आप कोई चीज दिखाता हूं मैं, जैसे आप यहां पर आओगे तो देखो, यहां पर कुछ यहां पर page number बगएरा है, पर जो actual data आपका start होता हूं data की से start होता है, यहां से लेके यहां तक एक पूरा पूरा array दिख रहा होगा आपको, यहां पर array start हो रहा है और यहां पर array बंद हो रहा है, मैं इस array को लूँँगा यहां पर और इस array को लेने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, इस तरीक इस array बनाके dollar data लिखना पड़ेगा, अब data क्यों लिखा क्योंकि इस key का नाम भी यहां पर data ही है, राइट, अब हमारा यहां पर view ready है, और इसको call करके देखते हैं, पहले आपको एक normal view दिखने वाला है, यह वाला, विखोस हमने अब तक data pass करा नहीं है, अब हमारा पास हो गया है बर रेंडर नहीं करा हमने, अब मैं हाँ पर table बनाता हूँ normal, और यहां पर लेता हूँ tr, td, और td के मैं कुछ यहां पर columns लेता हूँ tr, four, और यहां पर लिखूँगा मैं id, then मैं यहां पर लिखूँगा name, email address, और last में profile photo, right, और similarly मैं एक और यहां पर इसी तरीके से tr लूँँगा, यह तो हमारी heading रहने वाली है और इनकों मैं भी dynamic बनाने वाला हूँ नीचे वाली को, तो अब आप आओगे तो आपको यहां पर इस तरीके से data दिखेगा, यहां पर कुछ समझ में नहीं आ रहा कि यह table है या क्या है, तो इसके लिए मैं इस table का border भी देता हूँ, अब लिखो आप border 1, अब आपको थोड़ा सा समझ में आगे कि इस तरीके से यह बने हुए table, और अब मैं इसको dynamic करने के लिए क्या करता हूँ, यहां पर 4 each loop लगाता हूँ, और 4 each loop के अंदर collection जो हमने यहां पर लिया हुआ है, और collection as item आगया है, यहां पर item ले लो, user ले लो जब भी आपको ठीक लगे, इस तरीके से यहां पर इसको paste कर लो, और इसको paste करने के बाद just आपको यहां पर simply लिखना है dollar user, sorry यहां पर double curly braces आएंगे dollar user, और user के अंदर आपको लिखना है सबसे पहले id, आपको पता कैसे से लिए कि id ही लिखना है और कुछ नहीं लिखना क्योंकि यहां पर आपको मिल रही है id की, यहां पर लगा सकते हो id, और ताकि फटा-फट से मैं सारे data को रेंडर कर पाऊं, इन सब को मैं change कर देता हूं, इसको भी लास्ट वाले को चेंज मैं करनी रावस को मैं आपको बता हूं क्यों नहीं चेंज कर रहा, और यहां पर यहां पर यहां पर लिखना है, इमेल और अब आपको क्या देख रहा है, इसको मैं refresh करता हूं, आपको देख रही है पूरी की पूरी टेबल बट प्रोफाइल फोटो आपको नहीं देख रही है, क्योंकि प्रोफाइल फोटो के लिए हमें मैं अपता कोड नहीं कर रहा है, इसको पर यहां पर यहां पर रेंडर करती है, तो इस तरीके से आपके पूरी पूरी लिस्ट बन गई है, हो सकता है कि आपके पास इसमें से कुछ question हो तो मुझे comment box में यह चीज़ पूछ सकते हो, आपको मैं एक चीज़ और बता देता हूं कि अब हमने data को just get कर रहा है, हम इसके through data को यहां से send भी कर सकते हैं, एक form बना के उसके अंदर हम ट्रहा है, मैंने अभी के लिए यह API यूज करी है, वो मैंने यूज करी है controller के अंदर, क्या मैं इस API को model के अंदर या फिर directly web.php के अंदर कहीं और भी यूज कर सकता हूं, हां तो कैसे और नहीं कर सकता तो उसका reason बताओ कि क्यों नहीं कर सकता, तो थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो, चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकूल मत बूलना, भाई बाई टेक कर फोर मुमेंट